Well, good morning friends. Welcome to our study channel Move On Study. Today I have discussed about two questions of BPSC 6 to 8 classes middle schools of mathematics and science. तो फ्रेंड्स मैं आज आप लोग के सामने बीपीएससी के द्वारा जो सिक्स टू एट यानी friends six to eight math और साइंस का जो पेपर लिया गया था फ्रेंड्स उसका मैं डिस्कशन के साथ साथ कुछ आंसर लेके आया हूँ। तो चलिए आप लोग के सामने स्टार्ट करता हूँ। एक दुकान में दो पेंसिल और तीन रबर की कीमत नौ रुपये तथा चार पेंसिल और छः रबर की कीमत अठारह रुपये है, तो प्रत्येक पेंसिल और रबर की कीमत क्या होगी? तो फ्रेंड्स इसे अगर आप लोग सॉल्व करेंगे ना तो इसमें ऑल ऑफ दी जाएगा, सॉरी नन ऑफ दी जाएगा, यानी कि नन ऑफ द एबव आएगा इसका आंसर। क्लियर है? तो इसका राइट आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार बहनों की औसत आयु सात वर्ष है, यदि हम उसमें आयु माँ की आयु जोड़ दे तो औसत आयु छः वर्ष बढ़ जाती है, तो माँ की आयु क्या होगी? तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा, यानी कि थर्टी सेवन आएगा, आप लोग बनाए होंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स थर्टी थ्री का चलते हैं, देखिए क्या है। एक सौ इक्कीस वर्ग मीटर आधार क्षेत्रफल वाले तेईस मीटर ऊंचाई वाले लंब प्रिज्म का आयतन क्या होगा? तो इसका जो right answer option number B है friends, two seven eight three. And very next question is now, एक और पंद्रह के बीच कितनी अभाज्य संख्या आती है? तो फ्रेंड्स आप लोग काफी इजी क्वेश्चन था ये, तो एक और पंद्रह, एक और पचास के बीच कुल पंद्रह अभाज्य संख्या आती है, यानी कि prime number. क्लियर है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग मूव ऑन करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये आप लोग का, आप लोग का स्क्वायर रूट था, तो ये काफी इजीएस्ट क्वेश्चन इससे मैं बोलूंगा। तो ये क्वेश्चन था ऑप्शन नंबर ए के साथ, ठीक है। एंड थर्टी सिक्स, तो इससे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो सिंपल वे में आप लोग का जो आंसर आया होगा ऑप्शन नंबर ए आया होगा, यानी कि five x square y z square. And thirty seven, तो थर्टी सेवन भी काफ़ी इजीएस्ट क्वेश्चन है यहाँ तक कि बोला जाएगा। तो टाइन थीटा का क्वेश्चन था, तो इससे अगर आप लोग सॉल्यूशन किए होंगे फ्रेंड्स तो इसका राइट आंसर आता थ्री, जो कि ऑप्शन में नहीं था, तो यानी कि नन ऑफ दी जाता आंसर। क्लियर है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी एट का, तो थर्टी एट का भी अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका राइट आंसर आता ट्वेंटी वन, जो कि ऑप्शन में सी में दिया था, यानी कि twenty one. And very next question, अब फ्रेंड्स आते हैं कुछ साइंस का क्वेश्चन सा। देखिए नाभिकीय रिएक्टरों में D2O का उपयोग होता है, तो फ्रेंड ड्यूटेरियम ऑक्साइड जो कि हाइड्रोजन का समस्थानिक है, इसका हम लोग सिंपल वे में हमेशा जो यूज करते हैं वह मंदक के रूप में करते हैं, किसके, moderator के रूप में यूज करते हैं फ्रेंड्स, याद रखेंगे, ठीक है, यानी मंदक के रूप में। एंड फोर्टी क्वेश्चन, lacteal निम्नलिखित में से किससे संबंधित होता है? तो फ्रेंड्स ये काफी अच्छा क्वेश्चन था और इसका जो राइट आंसर होगा वसा अवशोषण के लिए होता है। क्लियर है, वसा अवशोषण के लिए होता है। एंड फोर्टी वन, प्रकाश संश्लेषण के अध्ययन से संबंधित वनस्पति विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि पादप कारिकी कहलाता है। And very next question is now, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में वंशागति के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होगा अनुवांशिकी, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में वंशागति के अध्ययन को बोलते हैं अनुवांशिकी। And very next question, leguminous पौधे में नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए कौन सा वर्णक आवश्यक है? तो काफी अच्छा क्वेश्चन था ये, तो लीग हीमोग्लोबिन उसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, याद रखें लीग हीमोग्लोबिन होगा। क्लियर है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, वह एंजाइम जो हमारे मुंह में भोजन के साथ मिलता है उसे क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स टाइलिन कहते हैं, और टाइलिन को हम लोग क्या बोलते हैं, amylase भी कहते हैं। इसका right answer option number C होगा। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोग मिला लेंगे। A L two O three two S I O two two H two O निम्नलिखित में किसका रासायनिक सूत्र है? तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी कि चीनी मिट्टी का होता है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, वह जानवर जो मुख्यतः मांस खाता है निम्नलिखित में क्या कहलाता है? तो सबसे इजी क्वेश्चन था, इससे हम लोग बोलते हैं कार्निवोरस, ठीक है, यानी कि काफी इजीएस्ट क्वेश्चन था ये, ठीक है। And next question, sorry and next question के मूव ऑन करते हैं, जो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखते हैं क्या लिख रहा है ये। 1 दिसंबर 2022 को किस हवाई अड्डे पर Digiyatra शुरू नहीं हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी रायपुर। इसका राइट आंसर होगा option number B Raipur. And very next question is now, गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 2023 को मुख्य अतिथि कौन थे? तो फ्रेंड 2023 की बात कर रहे थे, तो इसका राइट आंसर होगा मिस्र के राष्ट्रपति थे अब्दुल फताह अल सीसी थे, याद रखेंगे। और 2024 के कौन होंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो आप लोग को मैं बता देना चाहता हूँ अमेरिका के राष्ट्रपति होंगे, यानी कि आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कौन है, क्लियर है। और फर्स्ट पे यानी कि 1950 में कौन था ये भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखना है, क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए देखिए उनचासवां क्वेश्चन, पांचवा यूरोपीय संघ भारत प्रतियोगिता सप्ताह 2022 कहाँ आयोजित किया गया था? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि New Delhi में हुआ था। इसे याद रखेंगे आप लोग, कहाँ हुआ था? New Delhi में हुआ था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था। देखिए सूर्य का अध्ययन करने के लिए 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किए गए इसरो के आदित्य एल वन मिशन की परियोजना निर्देशक कौन थे? तो काफी बढ़िया क्वेश्चन था फ्रेंड्स, का राइट आंसर होगा option number C Nisar sorry Nigar Shaji था। काफी अच्छा क्वेश्चन था, इसे आप लोग याद रखेंगे। दो दो सितंबर दो हज़ार तेईस को इसरो के द्वारा आदित्य एल वन छोड़ा गया था, ठीक है। इसका मिसाइल का नाम भी एल वन था, इसे याद रखेंगे, क्वेश्चन में पूछा गया था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, you sorry संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में कौन सी राज्य विधायिका पहला राज्य बन गया जिसने दक्षिण अफ्रीकी दक्षिण एशियाई मूल के लोगों के लिए जाति के आधार पर भेदभाव को गैरकानूनी घोषित करने के लिए मतदान किया, जिनका आरोप है कि उन्हें रोजगार और आवास में निष्पक्षता के लिए पारंपरिक अमेरिकी सुरक्षा उपायों से बाहर रखा गया। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर होगा कैलिफोर्निया, याद रखेंगे इसका आंसर कैलिफोर्निया होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने रूबेला के सफल उन्मूलन का घोषणा की? तो इसका राइट आंसर होगा भूटान। इसकी राजधानी क्या है फ्रेंड्स? थिम्फू। अमेरिका द्वारा लीजन ऑफ मेरिट सम्मान किसे दिया गया? तो काफी अच्छा क्वेश्चन था, तो इसका आंसर होगा general Dalbir Singh Suhag. And next question, India pride project का उद्देश्य क्या है? तो ये टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन था फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर था भारतीय विरासतों को वापस लाने के लिए था ये, ठीक है, भारतीय विरासतों को वापस लाना था ये। एंड 55 क्वेश्चंस, तो चलिए देखते हैं क्या लिख रहा। निम्नलिखित में कौन सा युवा वलित पर्वत नहीं है? युवा वलित पर्वत नहीं है, तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस उपयुक्त में एक से अधिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, किसकी न्यून हिम रेखा है? तो न्यून हिम रेखा के बारे में पूछा था, तो इसको राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि अल्पास क्षेत्र होगा, याद रखेंगे अल्पास क्षेत्र।
कर्क रेखा द्वारा सर्वाधिक क्षेत्र आच्छादित है। तो ये भी क्वेश्चन फ्रेंड काफी कॉम्प्लिकेटेड यहाँ तक ही बोला जाएगा। तो इसका आंसर होगा मालवा का पठार, मालवा का पठार। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, कांटेदार जंगल नहीं पाए जाते, यानी किस राज्य में नहीं पाए जाते हैं? तो यानी 58 है ना, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि Tamil Nadu. And very next question, उस देश का नाम बता, सॉरी, किस राज्य में सबसे अधिक लेटराइट मिट्टी पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा फिफ्टी सौ नाइन का सी होगा, मेघालय, मेघालय में होगा। क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था। तो चलिए फ्रेंड्स मैं देखता हूँ क्या पूछा जा रहा फिफ्टी नाइन का। उस देश का नाम बताइए जो जी ट्वेंटी वन मेजबान करेगा। तो फ्रेंड देखिए सबसे पहले इसका नाम था पहले जी ट्वेंटी, क्या था फ्रेंड? जी ट्वेंटी। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता, सबसे पहले इसका नाम था जी सेवन, जी सेवन से फ्रेंड्स बन गया था जी ट्वेंटी, जिसमें आपका उन्नीस देश थे और एक यूनियन थे। लेकिन फ्रेंड्स ये जो आपका नौ सॉरी नौ और दस सितंबर दो हज़ार तेईस को जो भारत के यानी कि दिल्ली के मंडपम में जो कार्यालय हुआ गया था, आयोजन हुआ था, तो उसमें फ्रेंड्स इसमें एक और एक और समिति का आ, का एड, एडिशन हुआ था इसमें। तो फ्रेंड्स इसका याद रखिएगा जो दो हज़ार तेईस में जो होगा, इक्कीस में होगा, सॉरी जो दो हज़ार चौबीस में जो होगा जी ट्वेंटी वन का, तो वह ब्राज़ील में होगा, इसे याद रखेंगे आप लोग। हवा में नमी मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण को उपयोग किया था? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर हाइग्रोमीटर होगा, हाइग्रोमीटर होगा। निम्नलिखित में कौन सी भूमध्य सागर में भारत के उत्तर पश्चिमी भाग की ओर से चलती है? तो अच्छा क्वेश्चन था ये। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड सिक्सटी टू का ऑप्शन नंबर ए होगा, पश्चिमी विक्षोभ होगा। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके नेतृत्व में संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे यह जो हुआ था तीस जून अठारह सौ पचपन में हुआ था। क्लियर है। और ये जो हुआ था सिंधु कान्हू चांद भैरव के के नेतृत्व में हुआ था। इसका ऑप्शन होगा none of these. And next question, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी थी? तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। तो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था, याद रखेंगे गांधी इरविन समझौता हुआ था। Bihar Youth Leage का गठन कब हुआ था? तो 65 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी कि 1928 में हुआ था, Bihar Youth Leage का गठन हुआ था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 अप्रैल 1930 को चंपारण में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, विपिन बिहारी वर्मा ने किया था, याद रखेंगे आप लोग। क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन 67, पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा 24 सितंबर 1932 को हुआ था, 24 सितंबर 1932 को हुआ था। क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व किसने किया था? तो बाबू वीर कुंवर सिंह ने किया था, याद रखेंगे आप लोगों को याद होगा, काफी इजी क्वेश्चन था ये बिहार के लिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में चंपारण समस्या चर्चा का विषय बना था? तो इसका जो राइट आंसर होगा नन ऑफ this, क्योंकि इसका फ्रेंड्स राइट आंसर होगा 1916 हुआ था लखनऊ अधिवेशन में।
मशहूर नाला, नारा इनकलाब जिंदाबाद किसने दिया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स हसरत मोहानी ने दिया था। हसरत मोहानी ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था और इसे फेमस जो किया था आप लोग को पता होगा, कमेंट बॉक्स में लिखें किसने किया था। ये था फोर्टी क्वेश्चन। अब आते हैं Mathematics का। तो चलिए Mathematics का भी क्वेश्चन लेके चलते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब मैथ्स का भी क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं किस तरह पूछा गया था। पहला क्वेश्चन देखिए, एक एकल बट्टा ज्ञात करें जो 20 प्रतिशत और 10 प्रतिशत के दो क्रमगत बट्टों के समतुल्य है। तो फ्रेंड्स सिंपल वे में आप लोग पाँच से चार किए होंगे या दस से नौ किए होंगे। तो देखिए सिंपल वे में आप लोग ऐसे कैंसिल किए होंगे तो फिफ्टी आ रहा होगा, यहाँ थर्टी सिक्स आ रहा होगा, ठीक है। और दोनों का डिफरेंस कितना है, फोर्टीन का, फोर्टीन बाई फिफ्टी कर दीजिए इंटू हंड्रेड कर दीजिए, तो यानी कि दो टाइम्स मल्टीप्लाई ट्वेंटी एट परसेंट आ गया इसका आंसर। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मैं बढ़ता हूँ, देखता हूँ क्वेश्चन क्या बोल रहा है। ये देखिए, एक निश्चित प्रयोग में जीवाणुओं की संख्या 2.5 प्रतिशत प्रति घंटा की दर से बढ़ रही थी, तो प्रारंभ में यह 51200 थी, तो दो घंटे के अंत में जीवाणुओं की संख्या क्या होगी? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। एक मशीन के क्रय मूल्य में प्रति वर्ष 20 प्रतिशत की दर से ह्रास होता है, तो इसे दो वर्ष पूर्व खरीदा गया, तो इसकी वर्तमान कीमत चालीस हजार रुपये है, तो यह कितने में खरीदी गई थी? तो इसे फ्रेंड्स अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए आया होगा। क्लियर है, काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये सब। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो सेवेंटी फोर का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स आप लोग ऑप्शन के अकॉर्डिंग मिला लीजिएगा तो आंसर आएगा डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का अगर आप लोग सॉल्यूशन किए होंगे तो इसका राइट आंसर आएगा सोलह सौ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका आया होगा आंसर आप लोगों के सामने थर्टी। अब देखिए, किसी घनाभ का प्रत्येक भुजा दुगनी कर दी जाए तो इसकी सतही क्षेत्रफल में क्या इफेक्ट्स पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर होगा चार गुनी होगा। क्या होगा फ्रेंड्स? चार गुनी होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारंबारता निकालना था इसका, जो कि अच्छा था माध्यिका वर्ग निकालना था, तो आप लोग सी एफ करके निकाल लिए होंगे, ठीक है। तो सेवेंटी एट का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, option number B. And seventy nine, तो ये भी काफ़ी इजीएस्ट क्वेश्चन था सेवेंटी नाइन का, इसमें एक्स का वैल्यू निकालना था, तो इसका भी राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दो। अब एटी, तो धारा का क्वेश्चन था, यानी बोट एंड स्ट्रीम से था, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए आएगा। अधिकतम मान पूछ रहा था, तो देखिए sine theta plus cos theta अधिकतम था, सिंपल में आप लोग रूट टू लिखा दिए होंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो x के किस मान के लिए, तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड था, इसमें स्लोप फार्मूला यूज करना था, ठीक है। तो स्लोप फार्मूला आप लोग यूज किए होंगे तो आप लोग को सिंपल में मैं बता देता हूँ। देखिए कुछ नहीं करना था, देखिए आठ में से आपको छः घटाना था, फिर यहाँ पे फोर माइनस माइनस यानी प्लस कर देंगे, और चौबीस माइनस ट्वेल्व करना था और एक्स माइनस एट करना था। तो इससे फ्रेंड्स एक्स के यहाँ पे अगर चार पुट करते तो इक्वल आता, तो इसका राइट आंसर एक्स का वैल्यू फोर आता, स्लोप का फार्मूला था, क्लियर है। तो इसका right answer option number C आता, स्लोप का फार्मूला यूजिंग करना था।
अब देखिए ये क्वेश्चन में क्या था, मैक्सिमम स्टूडेंट फंस गए थे क्योंकि ये भी स्लोप का क्वेश्चन था जिसका फॉर्मूला आप लोग को पढ़े होंगे, tan theta equal to क्या होता है, M two plus M one, M two plus M one by one minus M one into M two होता है। तो फ्रेंड्स इसमें ये मॉडलिंग होता है, यानी कि एक प्लस में आता है एक माइनस में आता है, यानी दो वैल्यू होता है इसका। तो मैक्सिमम स्टूडेंट का आंसर आया था शुरू टाइम तीन आया था, लेकिन इसका answer minus one by three भी था, इसलिए आंसर होगा इसका एक से अधिक होगा। क्लियर है? तो यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट का मिस्टेक हुआ है। अब देखिए ये क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स यहाँ से लगातार क्वेश्चन आप लोग क्लास इलेवन के आर एस अग्रवाल से लिया गया था, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, तो इसका right answer option number B आएगा। ठीक है, अब चलते हैं एटी फाइव में। तो 85 का भी क्वेश्चन काफ़ी ईजिएस्ट नहीं बोल सकते इसे हम लोग। तो चलिए 85 का जो right answer option number B आएगा। क्लियर है? एंड 86, तो 86 में देखिए इंटरसेप्ट निकालने बोल रहा था, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा। ठीक है, आप लोग जानते हैं फार्मूला क्या होता है इंटरसेप्ट का, X by A sorry X by A बराबर Y by B sorry X plus A Y by A बराबर जेड बाई होता है। क्लियर, इस प्रकार से आप लोग बनाए होंगे। अब देखिए ये क्वेश्चन था जो कि क्या स्पीड एंड टाइम से, तो 720 किलोमीटर इसका आंसर आता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये था आप लोग का, तो अच्छा ही क्वेश्चन बोलेंगे तो इसका राइट आंसर 88 का, तो 88 का right answer option number A आ रहा था। एंड 89 का, तो 89 का अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो ये क्वेश्चन जीरो आया होगा। क्लियर है, ये आप लोग का पीजीटी में भी पूछा गया था। एंड 90 क्वेश्चन, तो इसमें मानक विचलन निकालना था, तो स्टैंडर्ड डिविएशन निकालने का तो काफ़ी ईजिएस्ट हो, इसका रूट सिक्स आता। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे फ्रेंड्स, तो देखिए डेढ़ सेंट चालीस मिनट था ना, तो हम लोग जानते हैं कि एक मिनट में छः डिग्री का एंगल बनाता तो चालीस मिनट में छः को हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि दो सौ चालीस आ गया था। और यहाँ पे क्या करते हैं, थ्री सिक्सटी से डिवाइड करना था, और pi R square sorry two pi R करते हैं, तो इसका जो राइट आंसर आता ऑप्शन नंबर बी आता, टू पाई। क्लियर है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन में कंफ्यूजन है, तो इसमें तो ऑप्शन आयोग के द्वारा 27 दे रहा, लेकिन कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है इसमें एक से अधिक होनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि देखिए इसका रूल ही ऐसा होता है, फोर्टी एन ये है और यहाँ पे ये है। ठीक है, तो देखिए अगर वन पुट करते हैं तो फ्रेंड्स सिंपल में आपका 27 आता है, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू पुट अगर करते हैं दो या तीन अगर यूज करते हैं ना, तो इसका रूल ये होता है ना, पहला रूल ये होता है आगे दोनों का सम होना चाहिए, यानी इकतालीस प्लस वन भी होता है एक, और इकतालीस माइनस फोर्टीन ये भी होता है। तो आयोग के द्वारा तो ऐसे सी दिया, लेकिन होना चाहिए फ्रेंड्स डी। तो इसमें देखिए नेक्स्ट क्या बोलता है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 93, तो 93 भी क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन इसको के लिस्ट में रखा गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा, three by four. And next question, तो देखिए ये भी क्वेश्चन अच्छा था, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन था, और इसे आप लोग काफ़ी ईजिएस्ट वे में बनाए होंगे। तो इसका right answer option number B आया होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन 95 का, तो 95 का अगर हम लोग डिस्कस करते हैं क्वेश्चन के लिए तो इसका फ्रेंड्स बी आता, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन 95 का ऑप्शन नंबर बी आ रहा था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या लिख रहा था। सॉरी 95 का ऑप्शन नंबर सी आएगा friends. And next question 96, तो 96 का अगर देखा जाए तो इसका भी right answer option number B आता है, यानी माइनस दस आता।
अब 97 की जिक्र करते हैं, तो 97 की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी होगा। एंड 98, तो इसे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे 98 का तो ऑप्शन नंबर ए आया होगा आंसर। क्लियर है? And very next question is now 98 का 1। अब 99, तो 99 अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका आता है option number B. And 100, तो 100 का क्वेश्चन सभी का इंतजार था, तो चलिए 100 का अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका जो राइट आंसर आता है ऑप्शन नंबर ए आता है बी स्क्वायर, ठीक है। एंड 101, तो इसका जो राइट आंसर होगा एक मिनट, यानी कि 101 का बात कर रहा है, तो फ्रेंड्स एक मिनट यानी कि इसका right answer option number B आता है, एक मिनट सोलह, तीन मिनट सोलह सेकेंड। नेक्स्ट 102 का, तो अगर इसे भी अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे यानी 102 का, तो इसका right answer option number C आता, नौ बटा पचास आता, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कॉस ए प्लस बी और कॉस ए को गुणनफल क्या होगा, तो ये अच्छा ही क्वेश्चन था जहाँ तक कि इसका ऑप्शन नंबर बी आता। देखिए 104 का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी अच्छा था, इसका राइट आंसर आठ थ्री होगा। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 480 वर्ग सेंटीमीटर और उसके छोटे विकर्ण की लंबाई 20 सेंटीमीटर, इसके लंबे विकर्ण की लंबाई क्या होगी, तो फ्रेंड्स हाफ डी वन गुना डी टू यूज किए होंगे तो इसका आता है आंसर 48 सेंटीमीटर। अब ये देखिए ये क्वेश्चन फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर आ रहा नन ऑफ दी जाएगा, क्योंकि एक आंसर आ रहा था देखिए 150 आ रहा था, एक साथ 45 या कुछ करके आ रहा था, तो इसका राइट आंसर होगा नन ऑफ द एबव होगा। अब देखिए समांतर माध्य निकालना था तो इसका right answer option number A था, ठीक है, 107 का ऑप्शन नंबर ए होता। अब देखिए 108 का, तो 108 का ऑप्शन नंबर 108 का अगर बात करते हैं तो ए था 27। अब देखिए ये क्वेश्चन भी इजी क्वेश्चन था, तो अगर इसकी बात करते हैं तो टेन थ्री थीटा होता, टेन थ्री थीटा था इसका आंसर, यानी कि 109 का। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन 110 का, तो 110 की अगर बात करते हैं फ्रेंड्स तो 110 की ऑप्शन नंबर सी होता, टू रेशियो वन। नेक्स्ट देखिए ये क्वेश्चन था, तो इससे अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे, ये क्वेश्चन काफ़ी इंटरनली क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर नन ऑफ दी जाता। अब देखिए ये आ गया था ट्रांसफार्मर का, तो आप लोग पढ़े होंगे P one V one by P two V two, तो इस फार्मूला से अगर आप लोग पुट किए होंगे तो इसका जो राइट आंसर आता है यानी 112 का, तो ऑप्शन नंबर एक एम्पियर आता है आंसर, ठीक है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेशित कण के मार्ग और वक्रता त्रिज्या सीधा संबंध है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से होता है, ठीक है, सॉरी तीव्रता से नहीं होता फ्रेंड, इससे संवेग से होता है, सॉरी मिस्टेक हो गया। एंड वन वन फोर, तो अगर इसे भी आप लोग सॉल्व, केपलर्स लॉ पे आधारित था, तो केपलर्स लॉ के फार्मूला के अकॉर्डिंग इसका right answer option number C आता। अब देखिए 115, तो 115 में देखिए प्रोटॉन, देखिए इसका जो राइट आंसर होता है वृत्तीय पथ होता है, यानी कि 115 का ऑप्शन नंबर ए आता। प्रतिरोधकता डिपेंड करता है फ्रेंड्स, यहाँ पे याद रखिएगा ना, रेजिस्टिविटी बोल रहा था, तो resistivity depends only for temperature, only for temperature. चलिए 117 की बात करते हैं, तो देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड था, प्लस इजिएस्ट जहाँ तक कि बोल रहे। देखिए इसमें वेग और समय ग्राफ बोल रहा था, हम लोग पढ़े हैं, देखिए वेग बटा समय, ये क्वेश्चन तो खैर मिस्टेक हो गया, पता नहीं क्यों हो गया, तो वेग बटा समय जो था वह विस्थापन का होता है, तो इसका right answer option number A था।
दो ओम, तीन ओम, तो इसका राइट आंसर एक ओम से कम होता। नाभिक, परमाणु के नाभिक धनात्मक होता है तो इसका जो राइट आंसर होता है यानी 119 का, तो इसका ऑप्शन नंबर सी आता प्रोटॉन की उपस्थिति के कारण। अब 120 की बात करते हैं तो फ्रेंड इसमें क्वेश्चन बोल रहा था ना, देखिए आप लोग पढ़े होंगे भी इक्वल टू क्या होता है, डब्ल्यू बटा क्यू होता, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग को डब्ल्यू निकालना था, तो डब्ल्यू इक्वल टू ये निकालना था, ठीक है। तो क्या बोला, वोल्टेज की निम्नलिखित कौन वोल्टेज की प्रतिनिधित्व करता है, तो देखिए आप लोग पढ़े होंगे फार्मूला, भी इक्वल टू क्या होता है, डब्ल्यू बाई क्यू होता है, तो इसी के अकॉर्डिंग आप लोग लगा सकते थे 120 का। तो यानी कि फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होता है option number according to questions, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होता है, ठीक है। नेक्स्ट 121 का, तो 121 की अगर बात करते हैं तो 121 की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका भी ऑप्शन नंबर ए आएगा, पहले बढ़ेगी फिर घटेगी। यदि प्रकाश, देखिए यदि प्रकाश एक सीधी रेखा में चलते हुए एक लघु किंतु स्थिर कोण से मुड़ जाती है तो यह क्या कहलाती है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लिख रहा, लेकिन फ्रेंड विवर्तन होना चाहिए। अब देखिए 123 का आंसर देखा जाए तो इसमें दोनों एक साथ बढ़ेगी, 123 का था, ठीक है। अब बात करते हैं 124 का, तो 124 का अगर आप लोग सॉल्व किए होंगे तो इसका राइट आंसर आएगा दो गुना। चलिए 125 की बात हम लोग करते हैं, तो चलिए देखिए निम्नलिखित में कौन सा अभिक्रिया विस्थापन अभिक्रिया दर्शाती है, तो इसका जो राइट आंसर होता है 125 का ऑप्शन नंबर सी होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका जो राइट आंसर होता है 126 का, तो 126 का ऑप्शन नंबर डी हो गया। अब एक सौ सत्ताईस की हम लोग बात करते हैं, तो चलिए देखते हैं एक सौ सत्ताईस क्या पूछ रहा था। तो इसका जो राइट आंसर होगा 127 का ऑप्शन नंबर सी, कमजोर अम्ल प्रबल क्षार। 128 की, तो प्रकाश की उपस्थिति में बेंजीन क्लोरीन सभी क्रिया क्या होता है, तो बेंजीन हेक्साक्लोराइड बनता है, क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसे अगर देखें तो नहीं 129 की अगर डिस्कस करते हैं तो इसका जो right answer option number B होगा, अपघटन अभिक्रिया। 130, तो इसका जो right answer option number B होगा, एच सी एल। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं, 131 का क्या बोलता है, तो इसे अगर आप लोग सॉल्व किए फ्रेंड्स तो 18 हो गया, जो कि ऑप्शन में नहीं था, तो ये हुआ था। पीएच स्केल की बात करें तो इसमें फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। 132 का जो अगर देखा है तो ऑप्शन नंबर सी होगा। 133, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो ये फ्रेंड्स काफ़ी इजी क्वेश्चन था, ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है ये। Next question, N A two C O two ten H two को क्या कहते हैं, तो इस फ्रेंड धोवन सोडा कहते हैं। एंड 135, तो ये देखिए रसायन विज्ञान में पी के का अर्थ होता है ये लघु यानी लॉगरिथम का यूज करते हैं इसमें। रंगहीन स्पीसीज है, तो इसका जो right answer N A N A three V O four हो गया। कौन जलमत सिल्वर का हिस्सा है, तो इसमें हो गया एक से अधिक हो गया। कॉल्बेज रिएक्शन के बारे में बात कर रहा था, तो कॉल्बेज रिएक्शन में ऑल ऑफ these होता है, वैसे मैक्सिमम स्टूडेंट ए लगाया था, ठीक है। अब चलिए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पत्तियों की कोशिकाओं में प्रकाश संश्लेषण का मुख्य स्थान क्या है, तो हरित लवक होता है।
भोजन स्तर की दीवार में संकुचन एवं विस्तार के संचलन को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर होगा पेरी अस्टेलिन संचलन। मनुष्य में गुद्दे के मूत्राशय को जोड़ने वाली नलिका को क्या कहते हैं? इसका बोलते हैं फ्रेंड मूत्रवाहिनी। 142 तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो गया। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, कच्चा हरा फल पकने का इस तो इसका अगर देखते हैं तो क्लोरोप्लास्ट जो होता है ना वो क्रोमो सॉरी क्लोरोप्लास्ट क्रोमोप्लास्ट में बदल जाता है। अमीबा में भोजन का पाचन होता है तो इसका राइट आंसर होगा खाद्य रिक्तियाँ में होता है। ठीक है, इसे ही रखेंगे आप लोग ध्यान में। चलिए तीन क्वेश्चन बच गया, देखते हैं क्या पूछ रहा है ना। कौन सा निम्नलिखित में कौन से पौधे में रसधानी का कार्य नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी, कोशिका विभाजन में प्रक्रिया सहायक नहीं करता ये। रैनवियर के नोड पाया जाता है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा तंत्रिका कोशिकाओं में। पक्षियों सरीसृपों के बीच के आघात कड़ी को क्या बोलते हैं? फ्रेंड्स ये योजक कड़ी की बोल रहा था, यानी क्लास टेंथ का क्वेश्चन था, आर्कियोप्टेरिक्स बोलते हैं ये। ठीक है, डेंगू बुखार का कारण क्या है? तो फ्रेंड्स इसमें आयोग के द्वारा जरा डीएनए धारक अर्बो वायरस, लेकिन इसका राइट आंसर होना चाहिए आरएनए धारक अर्बो वायरस होना चाहिए। नवीनतम द्वितीयक जाइलम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा संवहनी इधर एवं के ठीक अंदर। तिलचट्टा के मैग पीली नलिकाओं द्वारा निम्नलिखित में कौन सा कार्य किया था? तो फ्रेंड्स ये आप लोगों को पता होगा, ये उत्सर्जन कार्य करता है। तो ये था क्वेश्चन आप लोग के सामने one two sorry six to eight का। तो क्वेश्चन जहाँ तक अगर देखे जाए मेरे अकॉर्डिंग, तो फ्रेंड्स क्वेश्चन अगर देखा है तो मॉडरेट टू हाई में था ये, मॉडरेट टू हाई में, क्योंकि इसमें देखा है तो मैथमेटिक्स का जो क्वेश्चन था वो इलेवन ट्वेल्व का क्वेश्चन था, इलेवन का था, जो कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड भी क्वेश्चन था, और साइंस की बात की जाए तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था। तो फ्रेंड इसमें मेरे अकॉर्डिंग अगर कटअप देखा जाए तो आई थिंक मेरे अकॉर्डिंग 75 प्लस से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, यू आर के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी ये बीपीएससी जाने। चलिए thank you so much and all the best.